थम्मेल देखर समझ चुके होंगे कि आज की इस टोफिक पे हम बात करने वाले हैं आज हम जानेंगे मुर्गा पालन बेवसाय के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है इसमें हम टीन टोफिक पे बात करने वाले हैं प्रिक है मुर्गा पालन वेवसाय क्या है अक्सा भी बताएंगे पॉल्टी फार्मिंग का जो नक्सा है मुर्गा फारम बनाने का नक्सा टोटल डीटेल में आज वीडियो लंबा होगा तो प्लेज पूरा वीडियो देखके जाईएगा तो आपको कहीं भी विजिट करने का जोगत नहीं है तो चलिए मुर्गा पालन वेवसाय के बारे में कुछ जानते हैं जरूर जनकारी आपको संपुन मिलेगी इस चैनल पर अगर इससे पहले अगर हमारे विजिए पॉलिटी फार्मिंग में आपका स्वागत है और इससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए है त जो कि बेफसाय बहुत बनिया है माना गया है मुर्गा पालन देके कैसे सुरू करना ठीक है बहुत सारा सरकारी योजनाओं के तरह ट्रेनिंग लेकर आपको इस बिजनेस को सुरू कर सकते हैं मतलब कि यह हुआ कि आप सरकारी योजना से जूर जाए और उसके बाद आप ट ट्रेनिंग चाहिए और सरकारी योजना के बारे में जानना है तो हमारे चाइनल को सब्सक्राइब कर लेजे और कॉमेंट बक्स में जरू बताईएगा और इसके बाद जो हम बात करने वाले हैं कि ठीक है सरकारी योजना तो हम लेंगे ही तो हमें लोन क्या मिलेगा जैसे क बिजनेस में तो देखिए सरकारी होजना का मतलब है कि लोन आपको मिलना चाहिए तो वो आपको फॉर्मिलिटी पूरा करना पड़ेगा डॉकुमेंट सारा पूरा करना पड़ेगा तो अभी हम खर्च के बारे में जानते हैं कि 50,000 रुपय से लेकर 2,000,000 रुपय तक आप इ साय आखिक क्या है बहुत सारे फार्मर भाईयों को समझ में अभी तक नहीं आया है जो सुरवात कर रहा है उनके लिए खास तो मुर्गा फारम जो है जाता है जैसे बॉयलर कहा जाता है कि अंडे के लिए भी मुर्गाओं को पालते हैं यानि कि आप मीट के भी हिसाब से प रेटिंग करना पड़ेगा और उसमें टाइम लगता है एक साल से लेकर 180 से 270 अंडे देते हैं एक साल के अंदर ये 180 से 270 अंडे देते हैं और चूजो पान से छे महीने की उम्र में अंडे देना सुरू होते हैं और लाब तीन साल तक अंडे देते हैं पॉल्टरी फारम वाइलर मीट और अंडे के लिए मुर्गाओं को मीट के लिए आप परना चाता है तो बहुत बेनी फीट है इसमें अंडा में थोसा कम है अब हम नेक्स टॉफिक पर बात करने वाले दो टॉफिक हम बता चुगे है अब नेक्स है आपको नक्सा के बारे में मुर्गाओं फारम बनाने का नक्सा अगर आपको 1500 वर्ग फीट जहां अगर आपके पास 1500 वर्ग फीट जगा चाहिए तो लंबाई 50 फीट और 34 फीट तक कोल जगा 30 अगर हम गुना करेंगे 30 गुने 50 तो लगए 15 बर्ग फीट की जाली देना पड़ेगा और दो तरह दिवार रखे जाते हैं मतलब आपको जैसे पूरव पच्छिम हो गया तो आपको पूरव और पच्छिम आपको दिवार रखना है और उतर और दख्छिम आपको थेतना ठीक है उतर और दख्छिम रखें ताकि अ अंदर कर फ़िल Marian हबा जो है आपके हर में साथं अगर चैसे ही कोई दिक्कत नहीं है मिलेगा थूपका भी मातर बहुत ही आएगा तो यही एक रिजन था जो आप लोगों को बताना और आगे और सारे डिटेल में हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट टॉफिक हम लोग का रहेगा जो कि कल के देट में आपको मिलेगा मुरगा पालन के बीजनेस कैसा तुरू कर सकते हैं तो ये टोफिक कल हम बात करेंगे इसके बारे में और हमारे अगर चाइनल पर नए है तो लाइक, सस्काइब, सेर करना न भूले और अंतक बीडियों में बने रहने के लिए धन्यवाद